तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. बातों को हम लोग शुरू कर लेते हैं सबसे पहले Seth Rollins and Logan Paul के मैच से। तो Seth Rollins and Logan Paul का मैच जो है भाई वो अनाउंस तो हो चुका है रेसलमेनिया के लिए, लेकिन किस नाइट को होगा ये एक सवाल है। तो इसका आंसर जो है खुद से दे दिया है लोगन पॉल ने। लोगन पॉल ने क्या कहा है रिसेंटली अपने इम्पल्सिव पॉडकास्ट पे कि उनका जो बर्थडे है वो रेसलमेनिया के नाइट वन पे है एंड ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है कि इस वजह से इनका मैच होने वाला है नाइट वन को। जी हाँ गाइस, बिल्कुल सही सुन रहे हो आप लोग। जो Seth Rollins and Logan Paul का मैच होगा रेसलमेनिया के अंदर वो होगा पहली रात को, यानी कि इंडिया में आपको ये दो अप्रैल को देखने को मिलेगा सुबह सुबह। तो ये वाला मैच कंफर्म है नाइट वन के लिए। बहुत सारे ऐसे मैचेस हैं अभी जिसकी प्लेसमेंट कंफर्म नहीं है। रेसलमेनिया नाइट वन का मेन इवेंट अभी तक कंफर्म नहीं है, तो अभी चीज़ें बाकी ऑफिशियल होने को। लेकिन हाँ, लोगन पॉल ने अपने साइड से अपने मैच की कंफर्मेशन तो दे दी है कि सेथ रॉलिंस है वो रेसलमेनिया के नाइट वन में भिड़ेंगे। इसको लेके आपको कुछ और सवाल है तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हो। बेटिंग ऑड्स में करंटली फेवरेट लोगन पॉल है, सुबह भी मैंने आपको बताया था। अगली अपडेट है अपनी Roxanne Perez को लेके। सुबह मैंने आपको बताया कि Roxanne Perez के साथ कुछ गलत सीन हो गया। एनएक्सटी में वो अपने मैच को जीतने के बाद कोलैप्स करते हुए दिखी, चक्कर खा के गिरते हुए, फेड करते हुए दिखी। अब ये चीज़ मोस्ट प्रोबेबली स्टोरी का ही हिस्सा थी, स्टोरी में ही हुई है ये चीज़ मुझे लगता है एंड सबको वही लगता है एंड होप ऐसा ही हो। ऐसे में इसको लेके एक न्यू अपडेट है, बताया गया है एनएक्सटी की तरफ से ट्वीट आया था, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अपनी स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे लिखा गया है ट्वीट के अंदर, update Roxanne Perez will be kept overnight in the hospital for observation and continued testing. यहाँ पे इन लोगों ने ट्वीट करके बताया कि जो Roxanne Perez हैं वो रात भर हॉस्पिटल में रहेंगी क्योंकि उनको अपनी नज़रों में रखना है डॉक्टर्स को एंड उनको ऊपर कंटिन्यूड टेस्टिंग चलेगी। मतलब ऐसा नहीं है कि टेस्टिंग रिसर्च हो रही है कि कौन से प्लानट से आई है, ऐसा नहीं है। वो रिसर्च होगी कि जो भी है भाई, डॉक्टर की बात है, मैं क्या बताऊँ इसमें। लेकिन हाँ यही है इनको लेके नई अपडेट की है, रात भर हॉस्पिटल में रहने वाली हैं, अभी तो रात बीत गई होगी। तो ये कुछ अपडेट इनको लेके। अभी ये रियल है फेक है, इसको लेके फाइनल कंफर्मेशन आए तो मैं आपको वीडियो में तब जाके कंफर्म करके बताऊँ, मैं उसका वेट कर रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं, John Cena की बात करते हैं। John Cena को लेके दो अपडेट है। पहले हम लोग बात शुरू कर लेते हैं John Cena versus Austin Theory के मंडे नाइट रॉ वाले प्रोमो को डिस्कस करते हुए। क्या प्रोमो था वो, एंड मैं आपको बोलूँ कि वो प्रोमो unscripted था तो क्या आप बिलीव करोगे, कॉमेंट करके बताना। लेकिन गाइस करो या ना करो, वो वाला जो प्रोमो था वो unscripted था। जी हाँ, अभी रिसेंटली अपडेट निकल के सामने आई है कि किसने मंडे नाइट रॉ के किस सेगमेंट को प्रोड्यूस किया। तो जो John Cena का सेगमेंट था वो किसी ने प्रोड्यूस नहीं किया था। सीना ऑस्टिन थ्योरी का प्रोमो बैटल जो है वो बिना किसी प्रोड्यूसर के करा गया था, यानी कि मोस्ट प्रोबेबली ये जो प्रोमो वॉर थी, बैटल थी, ये unscripted थी। जी हाँ गाइस, एंड John Cena ने तो अपनी तरफ से बिल्कुल छिल के रख दिया, unscripted इतना गंदा रोस्ट किया John Cena ने। लेकिन अगर ये unscripted है तो फिर भाई प्रॉप्स है ऑस्टिन थ्योरी को भी, जिन्होंने John Cena को बहुत तगड़ा रिवर्सल भी दिया था। उन्होंने कहा कि मैं यहाँ रिंग छोड़ के कहीं नहीं जा रहा हूँ, जिस तरीके से तुम्हारे माथे का चांद कहीं नहीं जा रहा है। तो ये कुछ कहा था ऑस्टिन थ्योरी ने भी। तो इन लोगों ने भाई गजब का दिया प्रोमो, वो तो सैल्यूट है दोनों को इसके लिए। तो ये बहुत तगड़ी चीज़ हुई थी एंड ये unscripted थी। सीना को लेके एक और अपडेट है एंड वो है कि सीना ने भाई आप लोगों को हैप्पी होली विश किया। जी हाँ, John Cena की तरफ से एक ट्वीट आया, आप लोग देख सकते हो कि जस्ट आया Life is a beautiful tapestry of all the wonderful colours of the world. Enjoy this gift every day. Wishing everyone around the world a happy and healthy Holi. तो यहाँ पे John Cena इंडियन से कितना प्यार करते हैं, कितना वैल्यू करते हैं इंडियन फैंस को, वो सबको मालूम है। इंडियंस में काफ़ी इन्वॉल्व रहते हैं John Cena एंड वही कहते हैं कि हैप्पी होली, तुम सबको अच्छे से रहो, हेल्दी होली मनाओ। यही कुछ है भाई John Cena की तरफ से स्टेटमेंट होली को लेके। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं गंथर की एंड बीस्ट ब्रॉक लेसनर की। तो भाई गंथर ने चैलेंज किया है ब्रॉक लेसनर को एक बार फिर से। इससे पहले भी कहीं कहा था इन्होंने, लेकिन फिर से करा है। हालांकि इनका मैच रेसलमेनिया में 39 में होना था लेकिन नहीं हुआ अनफॉर्चुनेटली। प्लान्स में था ये मैच। ब्रॉक लेसनर के लिए तो भाई कितने मैचेस प्लान थे। सबसे पहले चालू हुआ था ब्रॉक वर्सेस डैनियल कॉमियर, उसके बाद ब्रॉक वर्सेस गंथर, फिर ब्रॉक वर्सेस स्टोन कोल्ड, ये वो बहुत सारे मैचेस एंड में हो रहा है ओमोस के अगेंस्ट। तो ब्रॉक वर्सेस गंथर भी एक ड्रीम मैच है and in future for sure होगा। इसको लेके बात करते हैं गंथर रिसेंट एक पॉडकास्ट के अंदर उन्होंने कहा है कि ब्रॉक लेसनर उनके ड्रीम अपोनेंट हैं एंड उनका एम है कि वो लेसनर को धोबी पछाड़ते हैं, मतलब लेसनर को समझ रहे हो आप लोग कि एक्नॉलेज कराए खुद को, ऐसा कुछ गंथर का कहना है। गंथर कहते हैं कि ड्रीम अपोनेंट है ब्रॉक लेसनर उनके एंड इसी पॉडकास्ट के अंदर उन्होंने चैलेंज भी दिया है कि मैं लेसनर से भिड़ना चाहता हूँ, अगर वो चाहे तो वो भी भिड़ सकता है, क्योंकि मैं तो भाई भिड़ूंगा तो तोड़ फोड़ के रख दूंगा ब्रॉक लेसनर को। ये बात गंथर ने कही है एंड जिस तरीके से उनका कैरेक्टर जा रहा है गंथर का, ये चीज़ बिलीवेबल भी लगती है। तो क्या आप लोग ये वाला मैच देखना चाहते हो? कब देखना चाहते हो? क्या एक स्टिपुलेशन के साथ देखना चाहते हो? ये सारी बातें आप लोग मुझे लिख के कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर से बता सकते हैं। फिलहाल गंथर ने चैलेंज दिया है लिसनर को, ये तो पता चल गया भाई। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपनी आखिरी अपडेट के बारे में, जो कि ये team Roman versus team Cody को लेके। सर्वाइवर सीरीज की बात नहीं हो रही है, लेकिन team Roman versus team Cody ये वाला मैच आपको देखने को मिल सकता है कहाँ पे, तो बैकलैश में। जी हाँ, एक पिच है, अगर cody rhodes टाइटल नहीं जीतते हैं तो उसके लेके कि roman reigns एंड ऊसोज ये लोग फेस करेंगे Cody Rhodes, Sami Zayn and Kevin Owens को एक 6 मैन टैग टीम मैच के अंदर। लास्ट टाइम भी रेसलमेनिया बैकलैश में कुछ ऐसा ही सीन क्रिएट हुआ था। उस टाइम रेसलमेनिया बैकलैश, हाँ ड्रू मैकेंटायर थे उस टाइम, याद है मुझे इतना तो, तो ये कुछ उस टाइम भी हुआ था। एंड अभी भाई Cody Rhodes, Sami Zayn, Kevin Owens team करके फेस कर सकते हैं रोमन एंड ऊसोज को, अगर रोमन टाइटल रिटेन करते हैं रेसलमेनिया में तो, जो कि मुश्किल है क्योंकि रोमन हैवी अंडरडॉग हैं मैच को जीतने के लिए, यानी कि हारने वाले हैं रोमन, ये कुछ बताया जा रहा है बैटिंग ऑड्स की तरफ से। बाकी फिलहाल भाई चांसेस इस मैच के पिच है, तो मुझे लगा बता देते हैं आपको। एंड इस वीडियो के लिए यही अपडेट्स थी, आपको पसंद आई है तो लाइक करें, इन्फॉर्मेशन मिली हो तो आगे भी ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए सब्सक्राइब करें चैनल को, फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, दोनों की लिंक आपको मिलेगी नीचे डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट सॉफ्टवेयर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।